Hello everybody, welcome और welcome back to my channel food and lots more. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि जब भी चैनल पर नया वीडियो अपलोड हो तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि मैं कौन से ब्रांड की whipping cream यूज़ करती हूँ और हमें whipping cream को कैसे स्टोर करना है। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप वीडियो को शुरू करते हैं। सो पॉइंट नंबर 1, क्रीम का ब्रांड कैसे चूज़ करें। मैं जो ब्रांड्स यूज़ करती हूँ वो है ट्रोपोलाइट प्रीमियम और रिच स्टार विप, जो कि 1 kg के पैक्स में आते हैं। ये क्रीम्स और भी ज़्यादा क्वांटिटी में मिलते हैं, पर 1 kg इसका मिनिमम स्टार्टिंग है। ये ब्रांड्स मेरे यहाँ और काफ़ी जगह पर आसानी से मिल जाते हैं, सो ये मैं इस्तेमाल करना पसंद करती हूँ। अगर आपके यहाँ कोई और ब्रांड मिलते हों तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर ध्यान रखें कि आप अच्छी क्वालिटी की, मतलब प्रीमियम क्वालिटी की ही क्रीम लें, क्योंकि एक ही कंपनी के 2-3 वेरिएंट्स आते हैं, टाइप्स आते हैं। सो उसके हिसाब से क्रीम की प्राइस और उसकी टेस्ट में भी फ़र्क पड़ता है। ओके, सो पॉइंट नंबर 2, क्रीम को इस्तेमाल कैसे करें। हमने बाज़ार से क्रीम तो ख़रीद ली, पर आगे क्या करें, इसे स्टोर कैसे करें? ये क्वेश्चंस हमें आते हैं जब हम नया नया बेकिंग स्टार्ट करते हैं। बट चिंता ना करें, हम वन बाय वन सारी चीज़ें समझ लेने वाले हैं। सो फर्स्ट पॉइंट, क्रीम को स्टोर कैसे करें। हमें व्हिप क्रीम को फ्रीज़र में स्टोर करना होता है हमेशा। फ्रीज़र, डीप फ्रीज़र, फ्रिज में नहीं, डीप फ्रीज़र जो ऊपर होता है, ठीक है, जहाँ पे बर्फ़ जमती है वहाँ पे हमें इसे स्टोर करना होता है। पॉइंट नंबर 2, जब भी हमें क्रीम को व्हिप करना होता है तो हमें व्हिप क्रीम लिक्विड फॉर्म में चाहिए होती है, तब हमें व्हिप क्रीम को फ्रीज़र से बाहर निकाल कर रखना पड़ता है। इसका मतलब ये है कि आपको व्हिप क्रीम को कम से कम 2 से 3 घंटे पहले फ्रीज़र से बाहर निकाल कर रूम टेम्परेचर पर रखना है ताकि वो लिक्विड फॉर्म में आ जाए। गर्मियों में क्रीम जल्दी लिक्विड फॉर्म में आ जाती है, पर ठंड और बारिश में थोड़ा ज़्यादा समय लग सकता है। अगर आप सुबह क्रीम व्हिप करने वाले हों तो आप एक दिन पहले रात को ही क्रीम को फ्रीज़र से निकालकर नॉर्मल फ्रिज में रख सकते हैं। इससे भी क्रीम लिक्विड फॉर्म में आ जाती है। बस टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है, पर रात में 7 से 8 घंटे हो जाते हैं तो क्रीम आसानी से लिक्विड फॉर्म में आ जाती है।
अब हम नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि मैं व्हिप क्रीम को कैसे स्टोर करती हूँ। मैंने पहले जो क्रीम स्टोर करने के स्टेप्स बताए वो क्रीम के बॉक्स के साथ में थे, और मैं जिस तरह से क्रीम स्टोर करती हूँ वो बिना क्रीम के बॉक्स के हैं। Don't worry, कोई टेंशन लेने वाला काम नहीं है। मैं बहुत ही आसान तरीका आपको बताने वाली हूँ, तो चलिए स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। फर्स्ट स्टेप, मैं जब भी बाज़ार से क्रीम ख़रीदती हूँ तो मैं उसे डायरेक्टली फ्रीज़र में नहीं स्टोर करती हूँ। जी हाँ, मैं पहले उस क्रीम को रूम टेम्परेचर पर लिक्विड फॉर्म में आने देती हूँ और फिर जब क्रीम रूम टेम्परेचर पे आ जाती है तब मैं उसे एक एयर टाइट कंटेनर में, मतलब हवा बंद डब्बे में ट्रांसफ़र कर देती हूँ। आपने सही सुना, मैं बिल्कुल इस तरह से उसे हवा बंद डब्बे में ट्रांसफ़र करती हूँ और फिर मैं इस डिब्बे को फ्रीज़र में स्टोर कर देती हूँ। बस मैं सिर्फ इतना ही चेंज करती हूँ, बाकी सारी स्टेप्स वही फॉलो करती हूँ जो पहले बताई है, जैसे कि 2-3 घंटे पहले क्रीम को फ्रीज़र से बाहर निकालना एंड ऑल। आप में भी सोच रहे होंगे कि अगर क्रीम को वैसे भी 2 से 3 घंटे पहले बाहर निकालना ही है, फिर उसे ऐसे डिब्बे में ट्रांसफ़र करके स्टोर करने से क्या ही होगा, करेक्ट? तो आपको इसके कुछ बेनिफिट्स बताती हूँ जो कि बहुत छोटे छोटे हैं पर यूज़फुल है। फर्स्ट बेनिफिट है कि क्रीम जल्दी लिक्विड फॉर्म में आ जाती है। चलिए देखते हैं वो कैसे होता है। समझ लीजिए अगर आपके पास बहुत कम टाइम है, मान लीजिए आपके पास 1 या आधा घंटा ही है और आपको क्रीम को व्हिप करना है। अगर आप नॉर्मल वाली टेक्निक यूज़ करते हैं, मतलब क्रीम बॉक्स को बाहर निकाल कर रखने वाली, तो 1 या आधे घंटे में क्रीम को लिक्विड फॉर्म में आने में टाइम लग सकता है, मतलब वो पॉसिबल ही नहीं है। यहाँ पर जो डिब्बे वाली टेक्निक है वो एक मैजिक की तरह वर्क करती है। वो कैसे? वो ऐसे कि आप इस डिब्बे को एक पानी के बर्तन में डायरेक्टली रख सकते हैं बिना कोई टेंशन के। बस आपको ध्यान रखना है कि डिब्बा आधा ही पानी में डूबना चाहिए ताकि क्रीम में पानी ना मिक्स हो जाए, और बस, और कुछ नहीं करना है आपको। और फिर आपकी क्रीम बहुत ही कम टाइम में लिक्विड फॉर्म में आ जाएगी। मैं खुद ऐसे ही क्रीम को लिक्विड फॉर्म में लाती हूँ जब भी मुझे कम टाइम मिलता है। अगर आप ये सेम टेक्निक क्रीम वाले बॉक्स के साथ करते हैं तो क्रीम के बॉक्स में पानी जाने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ये हमेशा नहीं होता है, पर कभी-कभी बॉक्स पर छेद होते हैं, सो चांसेस है कि पानी जाएगा। मेरे साथ भी ऐसे हुआ है और फिर मुझे पूरी क्रीम फेंकनी पड़ी थी। सो बेटर है कि आप अगर बॉक्स इस्तेमाल कर रहे हैं तो पानी में ना रखें, डिब्बा यूज़ कर रहे हैं तो बेझिझक पानी में रखिए। सेकंड बेनिफिट, क्रीम वेस्ट नहीं होती है। वो कैसे? अगर आप बॉक्स से ही क्रीम मेजर करके इस्तेमाल करते हैं तो आप एंड एंड में नोटिस करेंगे कि काफ़ी क्रीम बॉक्स में ही चिपकी रहती है, जिसे निकालना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है। ऐसा नहीं है कि निकाल ही नहीं सकते, आप बिल्कुल निकाल सकते हैं, बस आपको बॉक्स को पूरा फाड़ना पड़ता है और फिर सारी क्रीम निकालनी पड़ती है। पर ये काफ़ी मैसी जॉब है और बहुत टाइम भी लग जाता है मेरे लिए। इसे बचने के लिए डिब्बे वाली टेक्निक बहुत ही यूज़फुल है, क्योंकि जब एंड एंड में थोड़ी क्रीम बच जाती है तो आप उसे चम्मच या स्पैचुला की मदद से आसानी से बाहर निकाल सकते हैं। तो ये थे कुछ टेक्निक्स जो मैं मेरी क्रीम स्टोर करने के लिए इस्तेमाल करती हूँ। हम नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि क्रीम को वापस कैसे स्टोर करें। जब आप व्हिप क्रीम को मेजर कर लेते हैं तब आपको बॉक्स को दोनों तरफ से जहाँ एरो दिया है वहाँ से अंदर की तरफ प्रेस करना है और फिर ऊपर की तरफ से अंदर की तरफ ज़ोर से प्रेस कर देना है, मतलब वो पार्ट अंदर चला जाता है और आपका बॉक्स सिक्योर हो जाता है और आप फिर इसे फ्रीज़र में रख सकते हैं। आप चाहे तो इसे एक रबर बैंड से भी फिक्स कर सकते हैं ताकि ये स्टेबल रहे। और अगर आप डिब्बे वाली टेक्निक यूज़ करते हैं तो आपको सिर्फ डिब्बे का ढक्कन लगा देना है और क्रीम को डायरेक्टली फ्रीज़र में रख देना है। इस तरह से हम व्हिप क्रीम को स्टोर कर सकते हैं और अपने अपने एरिया की अवेलेबिलिटी के हिसाब से आप अलग-अलग ब्रांड्स के क्रीम्स यूज़ कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और आपको समझ आया हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। आपको कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछिए। एंड अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। मैं Instagram पे भी हूँ फूड एंड लॉट्स मोर के नेम से ही, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। मैं ऐसे ही वीडियोस के साथ आती रहूँगी और आपसे मिलती रहूँगी। तब तक के लिए bye bye and take care.